प्रभु का धन्यवाद हो। फिर से एक बार प्रभु ने हमें एक और मौका दिया कि हम प्रभु के चरणों में जाकर प्रभु का वचन को पढ़ें और उसके ऊपर मनन करें। आज बाइबल अध्ययन के लिए हम पढ़ेंगे पहला कुरिन्थियों की किताब, उसका अठारहवा अध्याय से इकतीस आयत तक पढ़ेंगे। First Corinthian chapter one verses eighteen to thirty one. ये वचन को हम पढ़ेंगे, उसके बाद हम आ, उसके ऊपर मनन करेंगे।
क्योंकि क्रूस की कथा नाश होने वाले के लिए मूर्खता है, परंतु हम उद्धार पाने वालों के लिए सामर्थ है, परमेश्वर का सामर्थ है। क्योंकि लिखा है, मैं ज्ञानवानों के ज्ञान को नष्ट करूंगा और समझदारों के समझ को तुच्छ कर दूंगा। कहाँ रहा कहाँ रहा ज्ञानवान, कहाँ रहा शास्त्री, कहाँ रहा इस संसार का विवादी? क्या परमेश्वर ने संसार के ज्ञान को मूर्खता नहीं ठहराया? क्योंकि जब परमेश्वर का ज्ञान के अनुसार संसार ने ज्ञान से परमेश्वर को न जाना, तो परमेश्वर को यह अच्छा लगा कि इस प्रचार की मूर्खता द्वारा विश्वास करने वालों को उद्धार दे। यहूदी तो चिन्ह चाहते हैं और यूनानी ज्ञान को खोज में हैं, परंतु हम तो उस क्रूस पर चढ़ाए हुए मसीह का प्रचार करते हैं जो यहूदियों के लिए ठोकर का कारण और अन्यजातियों के लिए मूर्खता है। परंतु जो बुलाए हुए हैं, क्या यहूदी का यूनानी और उनके निकट मसीह परमेश्वर के सामर्थ्य और परमेश्वर का ज्ञान है? क्योंकि परमेश्वर की मूर्खता मनुष्यों के ज्ञान से ज्ञानवान है और परमेश्वर की निर्बलता मनुष्य के बल से बहुत बलवान है। हे भाइयों, अपने बुलाए जाने को तो सोचो कि न शरीर के अनुसार बहुत ज्ञानवान और न बहुत सामर्थी और न बहुत कुलीन बुलाए गए, परंतु परमेश्वर ने जगत ने जगत के मूर्ख को को चुन लिया है कि ज्ञानवानों को लज्जित करे, और परमेश्वर ने जगत के निर्बलों को चुन लिया है कि बलवानों को लज्जित करे।
और परमेश्वर ने जगत के नीचे और नीचों और तुच्छों को वरन जो है ही नहीं उनको भी चुन लिया है कि उन्हें जो है व्यर्थ ठहराए, ताकि कोई प्राणी परमेश्वर के सामने घमंड न करने पाए। परंतु उसी की ओर से तुम मसीह यीशु में हो, जो परमेश्वर की ओर से है, हमारे लिए ज्ञान ठहरा, अर्थात धर्म और पवित्रता और छुटकारा, ताकि जैसा लिखा है वैसा ही हो, जो घमंड करे वह परमेश्वर में घमंड करे।
प्रभु इस वचन को आशीष करे जो हमने पढ़ा। यहाँ पे बेसिकली जो हमने वचन पढ़ा है उसमें प्रभु ने जो हमारे लिए उद्धार का जो प्रबंध किया है उसके बारे में है। क्रूस के बारे में यहाँ पे पौलुस हमको ये वचन दिया है। और आज हम जो मनन करने वाले हैं, जो अभी हमने जो वचन पढ़ा अठारह आयत में, जो क्रूस के बारे में, वहाँ पे लिखा है क्रूस की कथा नाश होने वाले के मूर्खता है, परंतु हम उद्धार पाने वाले के लिए परमेश्वर की सामर्थ्य है। देखिए, आज हम क्रूस के सामर्थ्य के बारे में हम मनन करेंगे। यहाँ पे पौलुस हमें बताता है कि देखिए, क्रूस जो क्रूस के ऊपर जो विश्वास करते हैं, प्रभु यीशु मसीह ने क्रूस के ऊपर अपना जीवन दिया, बलिदान दिया, अपना लहू बहाया। ये जो हम विश्वासी लोग हैं, जो हम उद्धार जो पाते हैं, उसके लिए ये सामर्थ्य है। हम विश्वासी के लिए ये सामर्थ्य है, लेकिन जो, जो नाश में जा रहे हैं उसके लिए मूर्खता है। देखिए, इस इस दुनिया के लोगों को ये जो क्रूस की बात है वो एक मूर्खता जैसा लगता है। वो लोगों को ऐसा लगता है ये इसमें क्या है, वो, वो लोग उसको अलग रीति से सोचते हैं, या उसका जो महत्व है वो लोग दुनिया के लोग समझ नहीं पा, संसार के लोग समझ नहीं पा रहे हैं। देखिए, दुनिया में हम आज देखते हैं दो ही क्रूस है। एक तो एक मेडिकल वाला जो क्रूस है वो है, और एक यीशु मसीह का क्रूस। देखिए, दोनों क्रूस भलाई का काम करते हैं। हम देखते हैं, हम हॉस्पिटल में जाते हैं, वहाँ पे एक सिंबल लगा रहता है क्रूस का। वो एक उसका जो सिंबल जो है वो यीशु मसीह का क्रॉस के ऊपर से उसको लिया गया है। मतलब उसका कंसेप्ट जो है, उसका जो विचार है, वो यीशु मसीह का क्रॉस के क्रूस के लेके ही ये मेडिकल का क्रॉस आया हुआ है।
और आज हम देखते हैं कि ये क्रूस जो है, यीशु मसीह का क्रूस है, उसको आज मेडिकल भी उसको अपना रहा है। मतलब देखिए, मेडिकल की भाषा में अगर देखें, हॉस्पिटल में अगर हम जाते हैं तो वहाँ पे ये क्रूस को हम देखते हैं और वो हमें ये दिखाना चाहते हैं कि वहाँ पे किसी आदमी को बचाया जा रहा है, वहाँ किसी आदमी को आ, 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 उसको एक जीवन दान दिया जा रहा है, उसको वहाँ पे संभाला जा रहा है, मतलब उसको वहाँ पे बचाया जा रहा है। और एक यीशु मसीह का जो क्रूस है वहाँ पे आ, दो बातों को हम देखते हैं। वहाँ पे एक आत्मिक चीज़ है कि जहाँ पे जब ये क्रूस के हम पर विश्वास करते हैं, प्रभु यीशु मसीह का लहू के ऊपर विश्वास करते हैं, तो हमारे आत्मा को चंगाई मिलती है, हमारा आत्मा उद्धार पा जाता है और हम अनंत जीवन का भागीदार हो जाते हैं। जब हमारा आत्मा का उद्धार हो जाता है, ऑटोमेटिकली हम आ, हमारे शारीरिक जो कमियां हैं, शारीरिक जो भी तकलीफ मुसीबतें हैं, उसका भी वहाँ पे सॉल्यूशन आ जाता है, उसका भी वहाँ पे उपाय हो जाता है। मतलब ये आत्मिक और एक शारीरिक जो हमारा जीवन है, वो दोनों को वो यीशु मसीह का क्रॉस क्रूस जो है दोनों को प्रभावित करता है। और हम देखते हैं मेडिकल की भाषा में या एक हॉस्पिटल की भाषा में अगर हम उसको देखें, डिस्पेंसरी की बात तो अगर हम देखें तो वहाँ पे डॉक्टर हमें या हॉस्पिटल हमें हमारा शारीरिक जीवन को ही बचा सकता है, हमें और अच्छी तरह रहने के लिए वो हमें संभालता है, बचा सकता है, ये सब कुछ कर सकता है, हमको ठीक कर सकता है, हमारे जीवन को, हमारे शरीर को, शारीरिक जीवन को। लेकिन ये जो क्रूस, ये जो मेडिकल जो है साइंस है, वो हमें हमारे आत्मिक जीवन को वो कुछ नहीं कर सकता, उसका उपाय वो नहीं कर सकता है। वो बचा सकता है हमारे शरीर को, हमारे हमारे जीवन को बढ़ा सकता है, हमारी आयु को बढ़ा सकता है। लेकिन एक महत्वपूर्ण क्रूस जो है, ये यीशु मसीह का क्रूस है। देखिए, इसलिए हम कहते हैं कि पौलुस कहता है, हम तो क्रूस पर चढ़ाए हुए मसीह का प्रचार करते हैं, जो यहूदी के लिए और अन्य जाति के लिए मूर्खता है। देखिए, क्रूस अगर हम दुनिया के लोगों अगर उसको देखते हैं तो वो लोगों को एक मूर्खता जैसा लगता है। ये विश्वासी लोग या मसीह लोग क्या ये क्रूस लेके चल रहे हैं या क्रूस क्या दिखाते हैं, क्या मैसेज देना चाहते हैं, वो लोगों को एक मूर्खता जैसा लगता है। लेकिन हम देखते हैं उसमें बहुत बड़ा सामर्थ्य है हमारे जीवन को जो आ, कोई चीज़ नहीं कर सकती, वो चीज़ हमारे यीशु मसीह का क्रूस जो है, यीशु मसीह का क्रूस जो है, उसके ऊपर विश्वास करने से हम हमारे जीवन को बचा सकते हैं। हमारे हम जो पापों, हम पाप में जो मरे हुए लोग हैं, जो ये अंधकार में पड़े हुए लोग हैं, जो लोग का कोई आशा नहीं, उसको ये क्रूस आशा देता है और उसको अनंत जीवन का सहभागी बना लेता है। देखिए, बाइबल हमें स्पष्ट कहता है कि परमेश्वर ने इस जगत पे, पृथ्वी के पर अपनी नज़र को डाला और उसने देखना चाहा कि कोई एक आदमी हम, हम मुझे मिल जाए जिसने पाप नहीं किया है, लेकिन उसको एक सिंगल आदमी भी नहीं मिला। मतलब यहाँ पे है कि सबने पाप किया और सब परमेश्वर की महिमा से अधूरे हैं। और हमें हमारे पापों से अगर उद्धार पाना है, हमें अगर प्रभु के साथ रिलेशन में फिर से आना है, प्रभु के साथ सही संबंध में आना है और हमें मृत्यु से अगर हमारे जीवन को बचाना है तो हमें क्रूस को अपनाना होगा, क्रूस के पास आना पड़ेगा, उसको स्वीकारना होगा, क्योंकि बाइबल कहती है रक्त बहाए बिना पापों की क्षमा नहीं है। प्रभु यीशु मसीह इस दुनिया में जन्म लिया, हम क्रूस उसका जन्मदिन को मनाते हैं, लेकिन वहाँ पे काम पूरा नहीं होता है। संपूर्ण तब हुआ है जब उसने क्रूस के ऊपर अपना जीवन को बलिदान किया। वहाँ पे संपूर्णता प्राप्त की गई है। क्रूस में सामर्थ्य है हमारे जीवन को जोड़ने की, हमारे जीवन को बनाने की, हमारे जो अस्त-व्यस्त जीवन है उसको फिर से रिवाइव करने की, हमारी जो आशा है जो हमने खो दिया उसको फिर से बनाने की हमें प्रभु का क्रूस हमें आह्वान करता है। तो हमें इस क्रूस के ऊपर विश्वास करना है। आज हम इस क्रूस के द्वारा संदेश देना चाहते हैं। हम लोग, दुनिया संसार के लोग उद्धार प्राप्त करने के लिए, अनंत जीवन प्राप्त करने के लिए, मोक्ष प्राप्त करने के लिए बहुत सारे विधियाँ, बहुत सारे क्रियाकांडों को करते हैं। आ, हम किसी का, किसी धर्म के लिए, किसी धर्म के लोगों का जो काम है या जो लोग वो करते हैं उसका हम यहाँ पे विरोध नहीं करते, लेकिन हम यहाँ पे ये बताना चाहते हैं वहाँ पे क्रूस में एक सामर्थ्य है और वो क्रूस हमें आ, के पास आने के लिए हमें कुछ मेहनत करने के लिए ज़रूरत नहीं है। एक सिंपल विश्वास क्रूस के ऊपर डालना है यीशु मसीह के ऊपर कि यीशु मसीह हमारे पापों के लिए मरे, हमको जीवन देने के लिए मरे, हमें हमें श्रापों के लिए, हमें श्रापों से छुड़ाने के लिए क्रूस पर अपना जीवन दिया। ऐसा करके हम यीशु मसीह के ऊपर विश्वास करते हैं, उसके बलिदान के ऊपर विश्वास करते हैं, क्रूस के ऊपर विश्वास करते हैं।
तो प्रभु हमारे जीवन को हमारे पापों से या हमारे जीवन जो जो ऐसे अंधकार में पड़ा है, पापों में पड़ा है, वो जीवन वहाँ पे फिर से स्थापित हो जाता है और हम प्रभु के राज्य के भागीदार हो जाते हैं। इतने हमारा जो रिलेशन है वो प्रभु के साथ फिर से स्थापित हो जाता है। तो आज हम इस वचन के द्वारा, इस क्रूस के संदेश के द्वारा हम लोगों को बताना चाहते हैं, क्रूस के ऊपर विश्वास करो और प्रभु के साथ सही मार्ग में चलो। प्रभु आपको जो ऐसा राज्य देकर देने वाला है, ऐसा जीवन देने वाला है जो कभी भी मुरझाने वाला नहीं है, जिसका कोई अंत नहीं है। ऐसा जीवन प्राप्त करने के लिए आज प्रभु हमें क्रूस के ऊपर विश्वास करने के लिए हमें आह्वान करते हैं। तो आज इस वचन के द्वारा प्रभु आप सबको आशीषित करें। आमीन।